नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में Axis bank Indian oil credit card को जानेंगे, जिसे Axis Bank ने लाइफ टाइम फ्री किया है एक लिमिटेड पीरियड ऑफर के साथ। जी हां, Axis Bank का एक और credit card lifetime free हो चुका है और साथ में यहाँ वन थाउजेंड का वेलकम बेनिफिट भी देखने को मिलता है। इसीलिए अगर अभी इस credit card को Apply नहीं किया जाए तो जिस तरह फ्लिपकार्ट credit card पे फी एंड चार्जेस लगने लगा, ठीक उसी प्रकार इसका भी ऑफर जब खत्म हो जाएगा, जब Axis Indian oil credit card का ऑफर खत्म हो जाएगा तो इस पे भी फी एंड चार्जेस लगने लगेगा। इसीलिए आज हम लोग Axis Indian oil credit card का डिटेल जानेंगे, जैसे feature and benefit, fee and extra charges और एलिजिबिलिटी। साथ में इस credit card को Apply करेंगे ताकि कस्टमर को Apply करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। और आज का सबसे बड़ा सवाल कि ये credit card किन कस्टमर से लाइफस्टाइल को ज्यादा सूट करता है। तो चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही पूरी जानकारी और अप्लाइंग प्रोसेस के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। दोस्तों, अगर हम लोग Axis Bank के ऑफिशियल साइट पर जाएं तो वहां हम लोगों को पता चलेगा कि Axis Bank का कई सारा credit card मौजूद है और कस्टमर को नजर रखते हुए हर दिन कोई ना कोई credit card पे ऑफर चलते ही रहता है। जैसे कभी फ्लिपकार्ट credit card पे ऑफर चला था, वो लाइफ टाइम फ्री हुआ था। कभी माइजोन credit card पे ऑफर चला, वो भी लाइफ टाइम फ्री हुआ। और भी कई सारे offer and feature and benefit उसमें देखने को मिले। और आज के डेट में Axis Indian oil credit card lifetime free है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इस कार्ड के एलिजिबिलिटी जानते हैं कि किन क्राइटेरिया को फॉलो करना होगा इस कार्ड को पाने के लिए। तो सबसे पहले जो कस्टमर इस credit card को Apply करने जा रहा है उनका एज 18 ईयर से लेकर 70 ईयर के बीच होना चाहिए। वो इंडियन या एनआरआई रह सकते हैं, वो सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड हो सकते हैं और साथ में उनका सिविल यानी क्रेडिट स्कोर भी बेहतर होना चाहिए। इतने के बाद जब आपका एप्लीकेशन अप्रूव्ड हो जाएगा तो कुछ डॉक्यूमेंट देना होगा, जैसे पैन कार्ड, आधार कार्ड और इनकम प्रूफ। अगर ये सभी आपके पास है तब सिंपली आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अब मैं इस credit card को Apply करता हूं। अगर आप लोगों को भी Axis Indian oil credit card apply करना हो या Axis Bank का कोई भी credit card apply करना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। नाम पढ़कर जैसे ही लिंक को क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का डैशबोर्ड सामने आएगा। दोस्तों, एक्सिस credit card को हमने दो तरीकों से Apply करने का कोशिश किया। पहला तरीका जो आप देख पा रहे हैं, दूसरा कुछ डिफरेंट प्रोसेस, ऑलमोस्ट सेम कह सकते हैं वो प्रोसेस। दोनों ही प्रोसेस आपके साथ शेयर करने का कोशिश करेंगे। यहां Axis Bank आपसे ये पूछ रहा है कि क्या आप पहले से कस्टमर हैं Axis Bank के, अगर हैं तो यस, अदरवाइज नो को क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना डिटेल एंटर करना होगा। यहीं से आपका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, जैसे mobile number, PAN number, area pin code और नेट एनुअल इनकम, इन सबों को फिल करके नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। फिर एक और पेज आपके सामने आएगा जिसमें फर्स्ट कॉलम में अपना आधार कार्ड वाला नाम, सेकेंड में डेट ऑफ बर्थ, थर्ड में कार्ड पे जो नाम डलवाना चाहते हैं वो वाला नाम उसे फिल करें। उसके बाद mother name, father name, marital status, gender, current residential address, मतलब अभी आप जहां रह रहे हैं वहां का पूरा पता, उसके बाद नीचे एजुकेशन स्टेटस सेलेक्ट करना होगा और ईमेल आईडी फिल करना है। फिर बॉक्स को टिक करते हुए नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। अगला स्टेप शुरू होता है एम्प्लॉयमेंट डिटेल को लेकर, जिसमें आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड। अगर सैलरीड है तो इन कॉलम को फिल करना होगा और अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो इन सबों को फिल करके नेक्स्ट को क्लिक करना है। फिर आप देख पा रहे होंगे कि एक्सिस के जिस भी credit card के लिए आप एलिजिबल हैं वो आपके सामने शो करेगा। इसमें से एक indian oil credit card भी होना चाहिए। अगर indian oil credit card नहीं है, अगर आप क्विट करना चाहते हैं तो यहां से आप क्विट कर सकते हैं, और अगर indian oil credit card है उसे सेलेक्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट को क्लिक कर देंगे। उसके बाद एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे जाएगा, उस ओटीपी को यहां फिल करना है और बॉक्स को टिक करते हुए सबमिट कर देना है। देन एक रेफरेंस आईडी जनरेट होगा। उस रेफरेंस आईडी की मदद से जब तक कार्ड आपके पास ना आ जाए तब तक कार्ड का status time to time check कर सकते हैं। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं दूसरा प्रोसेस। ये जो दूसरा प्रोसेस आप देख पा रहे हैं ये करंट प्रोसेस है, ये एक नया प्रोसेस है। इसमें सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, फिर आपको डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, उसके बाद सेंट ओटीपी को क्लिक कर देना है। ओटीपी एंटर करके जैसे ही लॉगिन को क्लिक करेंगे तब मैक्सिमम चार प्रोसेस बचा हुआ है जिसमें आपको एक एप्लीकेशन आईडी मिलने वाला है। पहला है ऑफर, अपना ऑफर चेक करना है, इनकम डिटेल एंटर करना है, सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड बताना है, मंथली इनकम सेलेक्ट करना है और पिन कोड एंटर करके गेट स्टार्ट को क्लिक करना है। फिर ऑफर आएगा, आप किस किस कार्ड के लिए एलिजिबल है, जिस कार्ड के लिए आप एलिजिबल हैं, अगर आपको वो कार्ड चाहिए, अगर नहीं चाहिए तो वहां से क्विट कर सकते हैं। अगर आपको वो कार्ड चाहिए तो कार्ड सेलेक्ट करके नेक्स्ट करने के बाद पर्सनल डिटेल एंटर करना होगा, जैसे नाम, पता, पूरा नाम, माता का नाम, पिता का नाम, आपका मैरिटल स्टेटस, आपका एड्रेस, सारा कुछ डिटेल एंटर करना है। फिर आपका डिटेल रिव्यू किया जाएगा। रिव्यू करने के बाद फिर जब आप ओके करेंगे, सबमिट करेंगे तो एक एप्लीकेशन आईडी आपको मिलेगा। उस एप्लीकेशन आईडी की मदद से जब आपका एप्लीकेशन आईडी जनरेट हो जाएगा, उस आईडी की मदद से जब तक कार्ड आपके पास ना आ जाए तब तक कार्ड का status time to time check कर सकते हैं कि कार्ड आपका डिक्लीन हो गया या फिर कार्ड अप्रूव्ड होने वाला है। फिर वर्किंग एक वीक के अंदर अंदर आपकी केवाईसी कर दी जाएगी और 21 डेज के अंदर अंदर कार्ड आपको मिल जाएगा। यहां हम लोगों ने कार्ड अप्लाई तो कर लिया, अब आइए इस कार्ड के फीचर्स जानते हैं, जहां सबसे पहला आता है वेलकम बेनिफिट। इसमें Axis Bank ये कहता है कि जो कस्टमर हमारा Indian oil credit card join कर लेगा और 30 दिनों के अंदर अंदर इस credit card से indian oil पंप पे फ्यूल स्पेंड करेगा, पांच सौ रुपए तक फ्यूल स्पेंड करेगा, तो हम उन्हें 100% कैशबैक देंगे। लेकिन याद रहे कि अगर फ्यूल का अमाउंट 500 से ज्यादा भी होगा तब भी वो 500 तक ही 100% कैशबैक देगा, वो 500 से ज्यादा का 100% कैशबैक आपको नहीं मिलेगा। साथ में अमेजॉन के तरफ से वर्थ रुपीज 500 का एक गिफ्ट वाउचर भी मिल जाता है, यानी 500 और 500 कुल मिलाकर वेलकम गिफ्ट में 1000 का benifit कस्टमर्स को होता है। लेकिन ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड पीरियड ऑफर के लिए है। ऑफर खत्म हो जाने के बाद ये benifit, ये तीनों benifit जो LifeTime Free है, एक गिफ्ट वाउचर है और कैशबैक है, 100% कैशबैक है, ये तीनों ऑफर देखने को नहीं मिलेगा ऑफर खत्म हो जाने के बाद, लिमिटेड पीरियड ऑफर खत्म हो जाने के बाद। तो अभी बेस्ट मौका है, अभी बहुत ही अच्छा समय है इस credit card को ऑनलाइन Apply करने का। अगर बेस्ट फीचर के साथ LifeTime Free Credit Card आप लेना चाहते हैं तो ये credit card Apply कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। दूसरा फीचर है रिवॉर्ड पॉइंट। जब कस्टमर को पता है कि ये credit card fuel transaction पे ज्यादा benifit देता है तो जाहिर सी बात है कि इसका रिवॉर्ड पॉइंट भी ज्यादा ही होगा fuel ट्रांजेक्शन पे। जैसे कार्ड होल्डर indian oil के किसी भी fuel स्टेशन पे फ्यूल लेगा, fuel transaction करेगा इस credit card से, तो उन्हें हर 100 रुपया स्पेंड करने पर 20 रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। लेकिन Axis Bank के तरफ से यहां कैपिंग अमाउंट रखा गया है कि एक कस्टमर एक महीने में यानी एक बिलिंग साइकिल में 100 रुपए से लेकर 5000 तक ही fuel transaction कर सकता है, यानी उन पैसों पर रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। अगर 5000 से ज्यादा आप ट्रांजेक्शन करेंगे उतना कर सकते हैं, वो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर 5000 से ज्यादा आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो उन पैसों पर रिवॉर्ड पॉइंट देखने को नहीं मिलेगा। उसी तरह से अगर इस credit card से ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वहां हर 100 रुपया स्पेंड करने पर 5 रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा, जो 1% वैल्यू बैक के बराबर होगा। साथ में यहां भी ठीक वैसा ही कैपिंग अमाउंट है जो fuel स्पेंड पे था। यहां भी कस्टमर को पांच हजार रुपए तक ही रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। 5000 तक स्पेंड करेंगे तब रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। अगर 5000 से आप ज्यादा स्पेंड करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके लिमिट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप जितना स्पेंड कर सकते हैं। लेकिन अगर ऑनलाइन मर्चेंट पार्टनर्स के साथ आप स्पेंड कर रहे हैं तो पांच हजार रुपए तक ही रिवॉर्ड पॉइंट देखने को मिलेगा। 5000 से ज्यादा आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो उस पर रिवॉर्ड पॉइंट देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट फीचर है fuel सरचार्ज वेवर, जो सभी credit card में मिलता आया है, इस credit card में भी मिलेगा। अगर कस्टमर इस credit card से fuel transaction करता है तो जो benifit है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में 1% का fuel सरचार्ज वेव ऑफ कर दिया जाएगा। लेकिन ट्रांजैक्शन अमाउंट एक बार में दो सौ रुपए से लेकर 5000 तक ही होना चाहिए और यहां से मैक्सिमम एक बिलिंग साइकिल में आप ज्यादा से ज्यादा पचास रुपए का benifit पा सकते हैं। अगला फीचर है, अगले फीचर में यह है कि आप 10% डिस्काउंट पा सकते हैं। अगर कस्टमर बुक माई शो के जरिए मूवी टिकट बुक करेगा तो उनके हर ट्रांजैक्शन पे अप टू 10% डिस्काउंट मिलेगा। इसी तरह से डाइनिंग benifit अप टू 15% का जो एक्सिस के पार्टनर रेस्टोरेंट के साथ देखने को मिलेगा। जैसे मान लिया जाए आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो, वो रेस्टोरेंट एक्सिस का पार्टनर रेस्टोरेंट है और अगर आप इस credit card से ट्रांजेक्शन करते हैं तो अप टू 15% का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा एड ऑन कार्ड का फीचर्स भी अवेलेबल है। जैसे मान लिया जाए आपके फैमिली मेंबर को credit card चाहिए, लेकिन ये खासकर ये credit card चाहिए और Axis Bank उन्हें एलिजिबल नहीं कर रही है इस credit card के लिए, मान लिया जाए उनका सिविल खराब हो या सोर्स ऑफ इनकम नहीं हो, चाहे जो भी वजह हो, एलिजिबल वो नहीं हो पा रहे हैं, तो आप अपने बिहाफ पर अपने फैमिली मेंबर को credit card दिलवा सकते हैं। उन फैमिली मेंबर को जिनका एज 15 ईयर या 16 ईयर से ज्यादा हो, आप उन्हें credit card दिलवा सकते हैं अपने बिहाफ पर। क्या होगा कि आपका लिमिट का कुछ हिस्सा काट लिया जाएगा और आपके फैमिली मेंबर के कार्ड में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप एड ऑन कार्ड के जरिए अपने फैमिली मेंबर को credit card भी दिलवा सकते हैं, indian oil credit card दिलवा सकते हैं। आइए अब हम लोग इस कार्ड का फी एंड चार्जेस जानते हैं। तो दोस्तों, ऑफर चलने से पहले इस credit card का ज्वाइनिंग फी और एनुअल फी दोनों पांच सौ रुपए था, लेकिन जब से ऑफर चल रहा है और जब तक ऑफर चलेगा यह credit card बिल्कुल LifeTime Free रहेगा। ना तो कभी आपसे ज्वाइनिंग फी लिया जाएगा और ना ही कभी आपको एनुअल फी देना होगा। यह credit card अभी LifeTime Free है, लेकिन हाँ, जब ऑफर नहीं चल रहा था तब इस credit card का ज्वाइनिंग फी पांच सौ रुपये और एनुअल फी पांच सौ रुपये था, और उस एनुअल फी को भी आप वेव ऑफ करवा सकते थे। अगर आप एक साल में इस credit card से पचास हजार रुपया स्पेंड कर देते तो आपका एनुअल फी वेव ऑफ कर दिया जाता। इसके अलावा कैश पेमेंट फी हंड्रेड रुपये, कैश विड्रॉल और finance charge three point four percent, over limit two point five percent, cheque return two percent और फॉरेन मार्कअप थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। साथ में मेरा एक सलाह है दोस्तों कि जब भी आप अपने credit card से शॉपिंग करते हो और जब credit card का बिल जनरेट हो जाता है तो ड्यू डेट के समय ही सारा पेमेंट क्लियर करते चले। ऐसा नहीं करने से लेट पेमेंट फी और साथ में पेनाल्टी और साथ में कई तरह का फाइनेंस चार्ज आपके ऊपर इंपोज कर दिया जाता है, जो लगभग 80 टू 90 परसेंट होता है। दोस्तों, ये credit card वैसे लोगों के लिए सुटेबल है जिनका ज्यादा खर्च पेट्रोल डीजल जैसे फ्यूल ट्रांजैक्शन पर होता हो, जो खासकर indian oil पेट्रोल पंप पे होना चाहिए, आईओसीएल के पेट्रोल पंप पे होना चाहिए, और थोड़ा बहुत आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन भी, ऑनलाइन स्पेंड भी करते हो। वैसे ये credit card Axis Bank का एंट्री लेवल credit card है, जो खासकर पेट्रोल डीजल जैसे फ्यूल स्पेंड के लिए बनाया जाता है। तो ये था दोस्तों Axis Bank Indian Oil credit card का पूरा डिटेल और साथ में अप्लाइंग प्रोसेस। अगर अभी भी इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड कोई सवाल आपके पास हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।